One of the best director Anurag Basu. आज हम उनकी बहुत सी शानदार फिल्म्स देखते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक वक्त ऐसा था जब anurag basu अपनी जिंदगी और मौत के बीच जूझ रहे थे। किसी को भी उम्मीद नहीं थी कि anurag basu इतनी बड़ी बीमारी को मात देकर वापस मैदान में लौटेंगे। खुद anurag basu को भी अपनी इस बीमारी के बारे में नहीं पता था, क्योंकि करीबी रिश्तेदारों या फिर उनके दोस्तों ने उसे ये बात छिपा कर रखी हुई थी। आखिर क्या हुआ था गैंगस्टर के वक्त anurag basu को जब उन्हें इमरजेंसी में, अ, हॉस्पिटलाइज करवाया गया? क्यों मुकेश भट्ट ने पैकअप बोल दिया था और वो भी गुस्से में? क्यों मुकेश भट्ट के इस पैकअप बोलने को anurag basu एक अलग ही उसमें ले गए थे कि कहीं मुकेश भट्ट उनसे नाराज तो नहीं है? क्या है ये पूरी स्टोरी आपको बताते हैं इस स्पेशल रिपोर्ट में, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को फॉलो कर लीजिए और video को एंड तक जरूर देखिएगा। वक्त था गैंगस्टर की शूटिंग के टाइम का, जब anurag basu को कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था, जैसे कि उनके, अ, मुंह में छाले हो गए हो या फिर कुछ बबल टाइप उन्हें फील हुआ। ऐसा anurag basu ने अपने एक इंटरव्यू में ये सब कुछ शेयर किया है, जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरह उनकी फैमिली और उनके फैंस सभी लोग एक सपोर्ट सिस्टम बनकर सामने आए थे। ऐसा महसूस होने के बाद अनुराग को लगा कि अब दिक्कत ज्यादा बढ़ रही है, तो उन्हें तुरंत हॉस्पिटलाइज करवाया गया। हॉस्पिटल में डॉक्टर्स ने जब उनका चेकअप किया तो कुछ अलग ही बात निकलकर सामने आई। हॉस्पिटल में डॉक्टर ने anurag basu को, अ, कैंसर डिटेक्ट किया था। ये बात anurag basu को उस वक्त नहीं बताई गई थी, लेकिन इस बारे में मुकेश भट्ट अच्छे से जानते थे। अनुराग की इस कंडीशन को देखते हुए मुकेश भट्ट काफी स्ट्रेस में आ गए और उन्होंने सेट पर जाकर पैकअप बोल दिया था कि फिलहाल फिल्म की शूटिंग नहीं की जाएगी। anurag basu के लिए मुकेश भट्ट ने इस फिल्म की शूटिंग तक को रोक दिया था। अब सबसे बड़ा टास्क था anurag basu को ये बताना कि उन्हें blood cancer है। अब इन सब के बीच anurag basu की बॉडी बहुत वीक हो रही थी, उनके प्लेटलेट्स कम हो रहे थे, खून की कमी थी, जो कि आसपास के लोगों से भी, ब्लड बैंक से भी पूरी नहीं हो पा रही थी। यहाँ पर anurag basu शेयर करते हैं कि इस दौरान सुनील दत्त साहब भी सामने आए। उन्होंने टाटा हॉस्पिटल में उन्हें बेड अरेंज करवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, अ, क्योंकि उस वक्त टाटा हॉस्पिटल में बेड अरेंज करवाना बहुत बड़ी बात हुआ करती थी और anurag basu इतने जाने माने हस्ती उस वक्त नहीं बन पाए थे। वेल, इसी के साथ anurag basu को बताया गया फाइनली उनके माँ-बाप उनसे नजरें चुरा रहे थे, उनसे मिलने से बच रहे थे क्योंकि वो इमोशनली बहुत वीक थे। तो सबने फैसला किया कि अनुराग को फाइनली बता देना चाहिए कि वो इस बीमारी से जूझ रहे हैं। और जब उन्हें ये बात पता चली तो कहीं ना कहीं वो काफी डीमोटिवेट हो गए थे। उनकी जो वाइफ है वो सेवन मंथ्स प्रेग्नेंट थी, उन्हें भी ये बात तभी बताई गई जब फाइनली डॉक्टर्स ने कहा कि anurag basu की प्रॉपर कीमो की जाएगी। यहाँ पर अनुराग बताते हैं कि टेलीविजन और bollywood दोनों ही इंडस्ट्रीज ने उनकी बहुत हेल्प की थी ब्लड डोनेट करने में, और इस तरह से बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ का सामना करते करते वो तकरीबन आठ से नौ महीने तक हॉस्पिटलाइज रहे थे और इसी के साथ उन्होंने blood cancer से रिकवर किया और उनकी जब कीमो चली तब भी वो गैंगस्टर के सेट पर आया करते थे और अपने काम को अंजाम दिया करते थे। और इस तरह से गैंगस्टर में मुकेश भट्ट साहब के साथ anurag basu फिर से मैदान में उतरे। इस बारे में आपकी क्या राय है? Share your views in comment section. For more such updates please follow my love for bollywood.